सरकार हमारे देश में बहुत लंबे समय से डिजिटल पेमेंट के इकोसिस्टम को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहा है, डिजिटल पेमेंट्स के क्वांटम को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है और कैश के यूजेज को कम करने की कोशिश कर रहा है। अब आप जब डिजिटल पेमेंट बढ़ाओगे तो आपके दिमाग में कुछ चीजें आएंगी, जैसे इंटरनेट बैंकिंग हो गया, डेबिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, पेटीएम जैसी ऐप्स हो गई, गूगल पे जैसी ऐप्स हो गई, फोन पे, बहुत तरीके के ऐप्स आज की डेट में आ गई हैं, यूपीआई हो गया, आरटीजीएस हो गया। तो इस प्रकार के मेथड्स के थ्रू सरकार आज की डेट में डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कर रही है। लेकिन डिजिटल पेमेंट के साथ एक और चीज आ जाती है, डिजिटल सिक्योरिटी। और इस डिजिटल सिक्योरिटी के चलते जनवरी 2022 से आरबीआई कुछ नए नियम कानून लागू कर रही है। एक्चुअली में आरबीआई ये नियम कानून जुलाई 2021 से ही लागू करना चाहती थी, बट बैंक्स इसको बहुत अपोज कर रहे थे, बैंक्स इसके लिए टाइम मांग रहे थे, इसलिए आरबीआई ने बोला कि चलो छह महीने का टाइम और लो, हम इसको लागू करेंगे जनवरी 2022 से। और ये काफी मेजर नियम कानून है। ओवरऑल इस प्रकार के रेवोल्यूशनरी नियम कानून कम जगहों पर ही पास किए गए हैं। यूएस यूके में भी इस प्रकार के नियम कानून आपको देखने को नहीं मिलेंगे। क्या नियम कानून है? नियम कानून ये कि आपको डिजिट अपना जो डेबिट कार्ड है और क्रेडिट कार्ड है उसके नंबर को याद करना पड़ेगा। तब आप बोलोगे सर याद क्यों करना पड़ेगा? तो देखिए, अगर आप लोग कुछ ऐप्स यूज करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं make my trip app use करता हूं अपनी फ्लाइट्स बुक करने के लिए, या फिर मैंने मान लीजिए जोमैटो से कोई खाना मंगा लिया अपने लिए, तो अब क्या है कि कैश में तो पेमेंट करेंगे नहीं, तो ऑनलाइन पेमेंट करेंगे। तो जो हमारी डेबिट कार्ड डिटेल्स होती है और हमारी क्रेडिट कार्ड डिटेल्स होती है, हम वो वहां पे एंटर करते हैं और वो डिटेल्स वहां पे सेव हो जाती हैं। फाइनली मान लो अगर जब पेमेंट का समय आया, मान लो मैंने फ्लाइट बुक की मुंबई से लखनऊ की, पेमेंट का समय आया चार हजार रुपए का, तो मेरी क्रेडिट कार्ड की डिटेल वहां पहले ही सेव है, वो बस मुझसे सीवीवी नंबर पूछेगा जो कि क्रेडिट कार्ड के पीछे होता है। कुछ इस प्रकार के कार्ड के बैक साइड पे आपको सीवीवी नंबर मिल जाएगा, तो आपको सीवीवी नंबर डालना पड़ेगा। आपके फोन पे एक ओटीपी आएगा, आप ओटीपी वेरीफाई करा दो और आपकी पेमेंट हो जाएगी। आरबीआई ने बोला है कि जो बड़े-बड़े, कितने भी बड़े आपके पेमेंट एग्रीगेटर्स हों, अब आप कार्ड डिटेल सेव नहीं कर सकते। बड़े-बड़े पेमेंट एग्रीगेटर्स तो भाई अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, नेटफ्लिक्स हो गया, मेक माई ट्रिप हो गया, इस प्रकार के जो पेमेंट एग्रीगेटर्स हैं वो पैसा लेके नहीं भागेंगे लोगों का। देखिए ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं ये कस्टमर और बैंकों के बीच में है। मान लो मैंने मेक माई ट्रिप पे फ्लाइट खरीदी है, तो मुझे पेमेंट करना है मेक माई ट्रिप को चार हजार रुपए का अपनी फ्लाइट का, लेकिन पेमेंट तो मैं अपने बैंक से करूंगा, तो बीच में मुझे एक प्लेटफॉर्म दे दिया पेमेंट करने के लिए मेक माई ट्रिप ने, तो इसलिए यहाँ पे मेक माई ट्रिप को आप पेमेंट एग्रीगेटर बोल सकते हो। पैसा मेरे बैंक के अकाउंट से कट गया, तो ये ऑथेंटिकेशन होता है बैंक के थ्रू। अब ऑथेंटिकेशन से पहले अभी के लिए क्या होता है कि मेक माई ट्रिप ले लीजिए, नेटफ्लिक्स ले लीजिए, अमेजन ले लीजिए, फ्लिपकार्ट ले लीजिए, जब आप इसके पेमेंट सेक्शन में आओगे तो आप अपने क्रेडिट और डेबिट कार्ड्स को सेव कर सकते हो। अब वो सेव करने वाला ऑप्शन चला जाएगा। जनवरी 2022 से बोला जा रहा है कि जब भी आपको कोई पेमेंट करनी है आपको अपना पूरा का पूरा 16 डिजिट का डेबिट कार्ड नंबर या क्रेडिट कार्ड नंबर डालना पड़ेगा। अब वो ऑटोमेटिकली वहां पे पहले से स्टोर नहीं होंगे।
अब वैसे नॉर्मल इंसान को ज़्यादा फर्क नहीं डालेगा जिसके पास एक क्रेडिट कार्ड या दो क्रेडिट कार्ड है, लेकिन जो हायर अप द ऑर्डर उनके पास बहुत सारे क्रेडिट कार्ड्स होते हैं और वो क्रेडिट कार्ड सेव होते हैं और आज के डेट में लोगों के पास टाइम नहीं होता है कि बार बार वो क्रेडिट कार्ड निकालें जेब से और ओवरऑल वहां पे उसको फीड करें। लेकिन डिजिटल सिक्योरिटी के लिए आरबीआई इस पर्टिकुलर स्टेप को लेने के लिए बहुत फोर्स कर रही है और ये स्टेप यहाँ पे देखिए इंप्लीमेंट हो ही जाएगा। इस स्टेप के इंप्लीमेंट होने से क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड का यूजेज कम हो सकता है, लेकिन यूपीआई का यूजेज बहुत बढ़ेगा, क्योंकि यूपीआई के यूजेज में आपको बस अपनी यूपीआई आईडी चाहिए और साथ में एक पासवर्ड चाहिए। वो पासवर्ड छह डिजिट्स का होता है, आप अपनी यूपीआई आईडी डालो, पासवर्ड डालो और पेमेंट फटाफट हो जाता है। तो मोस्ट प्रॉब्ली इस क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के इस रूल चेंज के बाद UPI payments will go upwards. एक छोटी सी न्यूज थी, मुझे रेलेवेंट लगी यूपीएससी जीएस पेपर थ्री के पर्सपेक्टिव से डिजिटल पेमेंट्स, इसलिए मैंने आपके साथ डिस्कस की। आशा करता हूं आपको पसंद आएगी। इस प्रकार की न्यूज को एक एक लाइन में अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लीजिए, किसी भी रेलेवेंट क्वेश्चन में आपके काम आ जाएगी। चाहे साइबर सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करने की बात हो, चाहे डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टम को स्ट्रेंथन करने की बात हो, एक लाइन में इस प्रकार की न्यूज चेप देना, आपके आंसर को वैल्यू एडिशन मिल जाएगा। Thank you for watching. Video पसंद आई हो तो चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को शेयर कर दीजिए। अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। इंस्टाग्राम पे चाहे तो फॉलो कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है।